नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूं। दोस्तों, किसी भी इंसान को जिसे ये पता हो कि अब वो जेल की सलाखों से बाहर नहीं निकल सकता, बाहर की दुनिया को नहीं देख सकता, और फिर अचानक इकतीस साल बाद उसे बाहर की दुनिया देखने को मिले, अपने आप में एक ऐसा अनुभव है जिसे शब्द नहीं दिए जा सकते। आप समझ गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ a g perarivalan की। आज कोर्ट ने उन्हें रिहा कर दिया है, ये कहते हुए राजीव गांधी हत्याकांड में दोषी पेरारिवलन की उम्र कैद सस्पेंड होनी चाहिए और उसे रिहा किया जाना चाहिए। इसे मैं यूँ भी कह सकती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा आज राजीव गांधी के सात हत्यारों में से एक a g perarivalan को रिहा कर दिया गया है। रिहाई के आदेश के कुछ घंटे के बाद ही a g perarivalan ने अपना एक बयान भी दिया जो सामने आया है। उसने कहा है कि ये मेरा दृढ़ विश्वास था कि मुझे मृत्युदंड देने का कोई फ़ायदा नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने राजीव गांधी के हत्यारे को क्यों छोड़ा, ये अपने आप में एक पूरी सस्पेंस थ्रिलर मूवी की तरह है। चलिए जानते हैं कि इसकी पूरी कहानी क्या है, लेकिन आपको इसके लिए पूरी वीडियो देखनी होगी। उसी के बाद आप जान पाएंगे कि ये थ्रिल, ये पूरी स्टोरी क्या है। अठारह मई को सुप्रीम कोर्ट में justice L Nageswara Rao, B R Gavai और एस एस मोहपात्रा की बेंच ने आर्टिकल एक सौ बयालीस का इस्तेमाल करते हुए ये फैसला सुनाया, जो अभी मैंने आपको बताया है। कोर्ट ने इस आर्टिकल का इस्तेमाल कंप्लीट जस्टिस के लिए किया, क्योंकि उसकी दया याचिका सालों से अटकी पड़ी थी। रिहाई की खबर सुनते ही पेरारिवलन ने कहा, मेरी मां के इकतीस सालों का संघर्ष आखिर सफल हुआ। कुछ और भी बातें हैं, मसलन राजीव गांधी की हत्या, जो इस कहानी में बार बार, इस केस में बार बार प्रयोग हुए शब्द, राजीव गांधी की हत्या, पेरारिवलन की रिहाई, कंप्लीट जस्टिस और मां के इकतीस सालों का संघर्ष। पेरारिवलन की कहानी कुछ इस तरह से है, जिसने राजीव गांधी की हत्या में इस्तेमाल बम के लिए नौ वोल्ट की दो बैटरियां सप्लाई की थी। उस समय उसकी उम्र उन्नीस साल की थी। उन्नीस साल में उसकी अरेस्टिंग हुई थी, फांसी की सजा हुई, फिर उम्र कैद में बदल गई और अब पचास साल की उम्र में वो रिहा हो जाता है। राजीव गांधी की हत्या से ठीक बीस दिन बाद पेरारिवलन को गिरफ्तार किया गया था। उस पर दो आरोप लगाए गए थे। पहला, उसने नौ वोल्ट की दो बैटरियां खरीद करके हत्याकांड के मास्टरमाइंड लिट्टे के शिवरासन को दी थी, जिनका इस्तेमाल बम बनाने में हुआ। दूसरा, राजीव गांधी की हत्या से कुछ दिन पहले शिवरासन को लेकर के पेरारिवलन की वो एक दुकान पे गया था, यानी कि दोनों लोग एक दुकान पे गए थे, वहाँ गलत एड्रेस दे करके एक मोटरसाइकिल खरीदी गई थी। अब आगे की जो कहानी चलती है जेल के अंदर वो इस तरीके से है कि अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में टाडा कोर्ट ने पेरारिवलन को, उसके साथ और भी छब्बीस लोग थे, उनको मौत की सजा सुनाई। और ग्यारह मई उन्नीस सौ निन्यानवे को सुप्रीम कोर्ट ने पेरारिवलन की नलिनी, मुरुगन और संथान सहित चार की मौत की सजा को बरकरार रखा। यानी कि जो चार लोग थे, पेरारिवलन, नलिनी, मुरुगन और संथान, इनकी मौत को बरकरार रखा। वहीं तीन अन्य जो आरोपी थे, जो दोषी थे, उनकी सजा को उम्र कैद में बदल दिया गया। साथ ही अन्य उन्नीस दोषियों को भी रिहा कर दिया गया। पेरारिवलन ने अपनी उम्र कैद के इकतीस साल पुझल और वेल्लोर की सेंट्रल जेल में बिताए। इसमें चौबीस साल तो उसने कालकोठरी में बिताए, जहां वो बिल्कुल नितांत अकेला होता था। और जो रिपोर्ट्स हैं उनके अनुसार पेरारिवलन ने Indira Gandhi national open university से ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन पूरा किया। इसके अलावा आठ से ज़्यादा डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स भी पूरे किए, यानी कि वो जेल के अंदर पढ़ाई करता रहा। और उन्नीस सौ निन्यानवे में सुप्रीम कोर्ट ने फांसी की सज़ा सुझाए जाने के बाद सुनाए जाने के बाद जिस समय उसको फांसी की सज़ा सुनाई गई, उसके पास यानी कि पेरारिवलन के पास बहुत कम विकल्प बचे थे। उसने दो हज़ार एक में अपनी दया याचिका राष्ट्रपति को सौंपी। ग्यारह साल बाद राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने इसे खारिज कर दिया। नौ सितंबर दो हज़ार ग्यारह को फांसी का दिन मुकर्रर किया गया था और पेरारिवलन की मां को उसकी बॉडी लेके जाने के लिए भी एक चिट्ठी लिख दी गई थी, यानी कि उसको फांसी की सज़ा दिए जाने की पूरी जो औपचारिकताएं थी वो कर ली गई थी। लेकिन इसके बाद शुरू हुआ कहानी में एक ज़बरदस्त एक ज़बरदस्त ट्विस्ट। वो ट्विस्ट क्या था? फांसी से ठीक पहले तमिलनाडु की उस समय की मुख्यमंत्री जयललिता ने एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें दोषियों की मौत की सज़ा कम करने की मांग थी। इसके बाद मद्रास हाईकोर्ट ने फांसी के आदेश पर रोक लगा दी। और दो हज़ार तेरह में सी बी आई के अधिकारी टी त्यागराजन ने यह खुलासा किया कि उन्होंने पेरारिवलन का कबूलनामा बदल दिया बदल दिया था। दरअसल पेरारिवलन को नहीं पता था कि उसकी बैटरी का इस्तेमाल राजीव गांधी की हत्या के लिए जो बम बन रहा है उसमें किया जाना है। सी बी आई अधिकारियों ने कोर्ट में हल्फनामा भी दाखिल किया।
और सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस टी एस थॉमस ने दो हज़ार तेरह में ये कहा कि तेईस साल की जेल में रखने के बाद किसी को फांसी देना सही नहीं होगा, ये एक अपराध के लिए दो दो सजा जैसा होगा। अब दो हज़ार चौदह में सुप्रीम कोर्ट ने मौत की सज़ा को उम्र कैद में बदल दिया। इसके बाद पेरारिवलन ने एक सज़ा माफ़ करने के लिए तमिलनाडु के राज्यपाल के पास दया याचिका दायर की। ठीक वैसे ही जैसे कि इस समय आ, शबनम की दया याचिका उत्तर प्रदेश की राज्य के राज्यपाल के पास पेंडिंग में पड़ी हुई है। खैर, उसके बाद मैं बाद में करूँगी, यानी कि शबनम की बात मैं बाद में करूँगी, लेकिन मैं फ़िलहाल पेरारिवलन की बात कर रही हूँ। उनकी याचिका पिछले सात सालों से पेंडिंग पड़ी हुई थी और आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल एक सौ बयालीस का इस्तेमाल करते हुए पेरारिवलन को रिहा कर दिया। और पेरारिवलन की माँ अपुर्तमम अम्मलम अपुर्तमम अम्मलम बताती हैं कि शुरुआत में हमें कोर्ट कचहरी का कुछ नहीं मालूम था कि क्या करना होता है, पुलिस, कानून, कोर्ट सब उनके लिए नए थे, लेकिन धीरे धीरे इसकी आदत पड़ गई। अरिवू की दो बहनें कमाती थी और उस पैसे से केस लड़ा गया। और कोर्ट से कोर्ट के फैसले के बाद पेरारिवलन ने कहा कि इस केस की ईमानदारी ने उसे और उसकी माँ को तीन दशकों तक, यानी कि कुल मिला के जो साल बनते हैं इकतीस साल तक लड़ने की ताकत दी, मजबूती दी। ये जीत उनके संघर्ष की जीत है। और उन्होंने बाहर आते ही ये भी कहा कि मैं अभी बाहर आया हूँ, खुली हवा में सांस लेना है मुझे। और पेरारिवलन को उन्नीस सौ निन्यानवे में मौत की सज़ा सुनाने वाली बेंच के प्रमुख जस्टिस के टी थॉमस भी चाहते थे कि अब वो नॉर्मल खुशहाल ज़िंदगी जिए। उन्होंने एक मीडिया पर्सन के साथ ये कहा भी था कि इतनी लंबी कानूनी लड़ाई और पचास साल की उम्र में रिहाई पे मैं क्या कहूँ, उसे जल्दी ही शादी करनी चाहिए, खुशहाल ज़िंदगी जीनी चाहिए। मैं पूरा क्रेडिट उसकी माँ को देना चाहता हूँ क्योंकि वो ये डिज़र्व करती है। तो दोस्तों, ये थी पेरारिवलन की कहानी, आ, किस तरीके से आ, उसने बेटियों को दिया या नहीं दिया, लेकिन जब उसको मौत की सज़ा सुनाई जाती है, जब उसकी सारी आ, सारे विकल्प उसके सामने ख़त्म हो जाते हैं, तो फिर एक नए सिरे से इसकी लड़ाई शुरू होती है। और इस तरीके से आज आज वो जेल की सलाखों से बाहर है, आज ही वो बाहर आया है। आज यानी कि कहिए कि आज उसकी ज़िंदगी का एक नया सफ़र शुरू होने वाला है। वो खुली हवा में सांस लेके अपने आप को इतना खुश नसीब समझ रहा है कि उसके पास शब्द नहीं है उस खुशी को बयान करने के लिए। अब मैं आती हूँ शबनम के लिए। हालांकि मैं इसको लेकर के इस आर्टिकल जो आर्टिकल उसके लिए यूज़ किया गया है उसको लेकर के मैं आपसे फिर कभी बात करती हूँ। लेकिन हाँ, उसकी सज़ा और उसकी स्थिति भी लगभग इसी तरीके की है। उस पे आठ हत्याओं का दोष है, लेकिन देखा जाए तो पेरारिवलन का जो दोष है वो कहीं कम नहीं है। उसने देश के प्रधानमंत्री को की हत्या में उसका नाम आता है। और फिर किस किस तरीके से कोर्ट की किस किस तरीके से कार्रवाई चलती है और उसके बाद उसको सज़ा हो जाती है, सब चीज़ें चलती हैं और आज आज वो खुली हवा में सांस ले रहा है। आपको दोस्तों ये मेरा कंटेंट कैसा लगा मैं आपसे ज़रूर जानना चाहूँगी, क्योंकि ये एक ऐसी स्टोरी है जो आज जिसकी चर्चा हो रही है, जिसकी हर कोई इंसान बात कर रहा है। राजीव गांधी देश के प्रधानमंत्री, और अचानक से उनके दक्षिण भारत के दौरे के दौरान उनकी हत्या हो जाती है और पूरा देश उस समय भौचक रह जाता है। खैर, आज जो पेरारिवलन की रिहाई हुई है वो अपने आप में बहुत बड़ी बात है और उस माँ के दिल को मैं बयान नहीं कर सकती जिसका बेटा लगभग इकतीस सालों के बाद जेल की सलाखों से बाहर आया है। आपको ये मेरा कंटेंट कैसा लगा, आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। मुझे आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। फिलहाल इतना ही, फिर मिलती हूँ आपसे किसी और कंटेंट के साथ, किसी और कहानी के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए और हाँ, अपनी राय मुझे ज़रूर देते रहिए। जय हिंद, जय भारत।